तो नमस्कार दोस्तों टेक्निकल शेरू भाई चैनल में आपका स्वागत है तो हमारे A70S का स्पिकर हो गया है खराब यानि कि इसमें आवाज आ रही है फटी-फटी यानि कि इसमें ओल लिया तेल चला गया है तो चलिए शुरू करते हैं तो देखो, मैं आपको इसके आवाज पहले बता देता हूं कि इसमें आवाज कैसी आ रही है तो यह कि इसमें फटी-फटी आण रही है इसके आवाज के लिए नहीं आ रही बिल्कुल भी सबसे पहले इसका निकाल लेते हैं सिम ट्रे फिर खोलेंगे इसका पीछे का बेक पेनल तो सिम को मैंने निकाल दिया है और इसको कर लेते हैं बड़ी पहले सीच ओफ तो इसको हमने सीच्व कर लिया है अब उतारेंगे इसका धकन निकाल लेंगे और यह एक से लिए है मैंने इसके शाहिताज इसको निकाल लेंगे आप चाहें तो इसको गरम करके भी निकाल सकते हैं तो इसका डखकन में निकाल लिया है यह देगे साबूत एक डम और आप चाहें तो हिटिंग मशिन पर या गरम करके भी इसको निकाल सकते हैं अब इसके सारे पेज खोल लेंगे हम और इसके सारे पेज खोल लेंगे हम और ट्रे को नीचे की तरब से बाद में निकाल लेंगे सबसे तो यह देखिए निकल गया है और इसका स्पिगर यह रहा तो सबसे पहले इसके स्पिगर का सोलीशन कर लेते हैं हम हमारों कुछ ही नहीं करना है इसको स्पिगर को बहार निकालना है और यहां थोड़ा से चिक्कावा है इसको पत्ते को बहार निकाल लेते हैं यहार से निकालें क्योंकि यह कट गया तो प्रोब्लम हो जाएगी तो यह देखे फट्टा हमने निकाल लिया दोस्तों इस पीगर के उपर यह जाली लगी भी होती है जिसकी वज़े से अमार को आवाज फटी-फटी आ रही थी और यह ओल की वज़े से यह तेल चला गया जिसकी वज़े से उत तो इसको रख देदे साइड में और पूरे फॉन को मैं आपको इद बारी खोल के दिखाने दाऊं इसके अंदर क्या क्या है उसको हम करने पूरा टीर डाउन तो सबसे पहले खोल देदेश के उपर वाला पेज अटाले देश का मेन पत्ता अब अटा देदे बैटरी कनेक्टर अब अटा देदे ने ट्रक का वायर अब निकाल ले इसका मजर बोर भार यह देखे मजर बोर अब निकाल ले इसका नीचे वाला खेंगर पिंट सेंसर तो आप एजिली कुछ भी आइटम इसमें ऐसे चेंज कर सकते हैं और यह देखे इसका फिंगर प्रिंट निकाल देदे इसके डिस्प्ले का पत्ता और यहां से निकाल देदे इसका नेटर का वायर नेटर का वायर आप एजिली निकाले यह है इसका उपर वाला स्पिकर औ रिए है चारजिंग वाली तो इसमें भी बिल्कुल ब्सक्राइब कले इसको बाटाडेती है और यह है इसका फृरंट केमरा और यह है इसके पीछे के एक कैमरे तीन इसको में निकाल लेते हैं तो यह देखी यह तीनों कैमरे यह की फ्रेम में फ्रेट करके दिये हैं कमपनी ने मेटल की फ्रेंट के इंदर फिट करके दिये हैं तकि फोन हमारा गिरे करें हलका फुलका तो केमरे डेमेज नहीं होए देखिए हमने सारा सामन निकाल दिया इसका एक एक पार्स अलग-अलग कर दिया है आप बिल्कुल आसानी से कुछ भी आईटम चेंज कर सकते हैं इसी तर अब लगा लेते इसका फ्रेंट वाला कैमरा पूरा अच्छे से लोग करें और इसको उपर फिट कर देते हैं और इसके उपर का एक पेच कस देते हैं अब लगाते इसका नीचे वाला फिंगर्पिंट सेंसर और इसके भी दोनों पेच कस देते हैं पेच आपको ज्यादा नहीं कसने है इस बात का खास करकर धन रखें नहीं तो आपका कॉंबो डिस्प्ले खराब हो सकता है अब लगा देते इसके नीचे वाली चार्जिंग वाली प्लेट और इसको फिंगर्पिंट वाले पत्ती के कनेक्टर रुकर देते कनेक्ट इदर लगा देते डिस्प्ले वाला कनेक्टर भी तो यह भी हमने लगा दिया है अब लगा देते इसका में पता में पता आप एरो देखे ही लगाएं यह लगा दिया है अब लगा देते इसका नेटर का वायर और इसको इसके कोलर में बिठा देते हैं और उपर भी अटका देते हैं नेटर के वायर को आया तका यह है अब लगाते हैं इसकी साइड वाली फ्रेम में और मंठ कपरण अठा देना है speaker को Logan कर दिया हमने और पत्य बैठा दिया है अबवायते हैं इसकी सायड वाली फ्रेम साइड वाली फ्रेम ऑंद को नीचे से लगानी है कर दो फोरा यह कर देना यह रोक हो गयाँ अभ इसको करके दिख लेथे चालू पूर देखे दूस्तों चालू हो गया है अब करेंगे इसका इस्पिकर चेक तो इसको चालू होने देते यह अपसे कल देते हैं के नहीं तो मार को इस फिगर की आवाज का मालूम नहीं पड़ेगा हौँ अमने चालू कर दिया है तो पहले को अच्छे ekस देतें सके इसके मुचनल क मालूम पर जाएगा कि इस फिकर हमारा सइसे प्रॉपर काम कर रहा है यद residents प्रॉब्लम है कि दोस्तों सारे पेच हमने कस लिए हैं अब इसका स्पीकर चेक कर लेते हैं अब लगा देते इसकी साइड वली सिम ट्रे अब लगाएंगे इसका पीछे वाला बैक पैनल और बैक पैनल और बैक पैनल लगाने के लिए थोड़ी थोड़ी से लगा देंगे स्वूलीशन ताकि ढखन अमरा चिपक जाएं और केमरे के ढखन पर थोड़ी साइब तो इसको साब कर देंगे तो यह हमने साब कर दिया है और अब इसको चिपका देते हैं अब देखेए इसकी स्पीकर के बाद बिलकु और मैं आपको एक बड़ी आवाज बापीश सुना देदाँ तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्क्राइब करें बैल आइकन बटन दबाना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा जै हिन जै भारत और आपको टेलेकॉम रिलेटर कोई भी जानकरी मेर से लेनी हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं आपको पूरी साहता करूँगा